हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी को ये बताऊंगा कि शिक्षा मंत्रालय ने स्कूल और कॉलेज खुलने के लिए क्या-क्या गाइडलाइंस जारी की हैं, क्या-क्या उनकी शर्तें क्या हैं, किन शर्तों पर वो स्कूल कॉलेज को खुलने के लिए अनुमति दे रहे हैं। तो चलिए उन गाइडलाइंस को डिस्कस करते हैं, उन गाइडलाइंस को आपको बताते हैं कि क्या गाइडलाइंस है शिक्षा मंत्रालय की तरफ से स्कूल और कॉलेज खुलने के लिए। गाइस, सबसे पहले तो ये नॉन कंटेनमेंट जोन यानी जहां पे एक भी कोविड का केस नहीं है, जहां पे जो नॉन कंटेनमेंट जोन है वहां के लिए ये प्रोसीजर फॉलो किया जाएगा। ये जो शिक्षा मंत्रालय की तरफ से जो गाइडलाइंस जारी की गई हैं वो नॉन कंटेनमेंट जोन के लिए बनाई गई हैं। दूसरी ये बात है दोस्तों कि स्टूडेंट्स अपने अभिभावकों, अपने पेरेंट्स के अनुमति के अनुसार ही कॉलेज जा सकेंगे, स्कूल जा सकेंगे। उनका अंडरटेकिंग लिया जाएगा कि आपके बच्चों को स्कूल भेजा जाए कि ना भेजा जाए। तीसरी बात दोस्तों, स्कूल प्रशासन यानी स्कूल मैनेजमेंट से पूछा जाएगा कि वे स्कूल खोलने के लिए या कॉलेज खोलने के लिए रेडी हैं कि नहीं है, ये चीज़ उनसे पूछा जाएगा। चौथी बात दोस्तों, कोविड के वजह से, लॉकडाउन के वजह से ऑनलाइन एजुकेशन में जो बढ़ावा मिला है उसको भी सरकार ध्यान में रख रही है। उसको भी उसने अपने गाइडलाइंस में ये बताया है कि स्टूडेंट्स से पूछा जाएगा कि वे ऑनलाइन एजुकेशन ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं कि स्कूल जाके पढ़ना चाहते हैं, यानी डिस्टेंस लर्निंग करना चाहते हैं या स्कूल जा कर के पढ़ाई करना चाहते हैं, वो उनसे पूछा जाएगा। पांचवी बात दोस्तों, हायर स्टडीज़ की बातें की जाए अगर तो उसमें सिर्फ पीएचडी और लाइक रिसर्च स्कॉलर होते हैं, जो पीएचडी में होते हैं, जो पीजी में होते हैं, उन लोगों को अनुमति दी जाएगी कॉलेज में जाने के लिए अभी फ़िलहाल के लिए। चूँकि उनको लैब में काम करना पड़ता है इसलिए उनको लैब में जाने की अनुमति दी जाएगी। हालांकि दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस गाइडलाइंस को जारी की है, लेकिन अब ये गाइडलाइंस सेंट्रल गवर्नमेंट अब हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये गाइडलाइंस जारी की है, लेकिन सारी चीज़ों को स्टेट गवर्नमेंट पे छोड़ दिया गया है। स्टेट गवर्नमेंट अलग sop बनाएगी, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, और वो डिस्ट्रिक्ट्स में भी स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बनाया जाएगा, उन प्रोसीजर को फॉलो किया जाएगा। तो आशा करते हैं कि आज की ये वीडियो आपके लिए कुछ लाभदायक साबित हुई होगी, और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले दिन, या फिर आज भी हो सकता है। और जाने से पहले मैं एक बात बताना चाहता हूं दोस्तों कि अब मेरे चैनल में Motivational videos के साथ साथ informative videos, techie videos भी मैं बनाने वाला हूं, तो उसके लिए आप लोग दोस्तों तैयार रहिएगा और खूब अच्छा रिस्पांस दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों से मैं अच्छे रिस्पांस की कामना करता हूं। धन्यवाद दोस्तों।